हरें यह Ma tap है कि यह यह अट है कियो है की है फोगोihu के लिए यहींता दोर्ट तो प्रैंट्स आशा कर ताहूं आप लोगों को पिछली वाली वीडियो जो है वह अच्छे लगी पसंद आई होगी तो जैसे कहीं पता हैं है आप लोगों के ontlա मैंने भी खोल के लिए कहा था आप से जिग्राफी के लिए कहा था तो जिग्राफी हमने स्टार्ट कर दी है और जिग्राफी में हम गट डिस्कस किया था इंट्रोड़क्शन यानि ihremमने पढ़ा भी बहुति वह बुगुल की रचना करी उसके बाद Fradik Retigel ने माना बुकुल की रचना करी, उसके बाद j stuk बनाए, Map किस ने बनाए, इंडिया का Map ज LIKE टॉल्मी ने बनाए, अगर बात करें, Mapасकर अक्षवल में किस ने में आएग तो और मार्टन बह्न यहWest गलोब की रचना करी तो यह सारी चीजे हमने करें थी प्लस हमने जो है देखा था कि बुगोल को बिसे के रूप में आप तीन तरीगी से बाट सकते हैं पहला आएगा इंडियन जोग्राफी दूसरा आएगा आपका वर्ल्ड जोग्राफी तीसरा आएगा आपका क्या रीजन कितने हैं उके इंडिया के नीम कितने हैं वो हमने कल देखा था उके आपके दो अफिशल नेम हैं इंडिया और भारत इंडिया जो हैंडिया जो हैंडिया जो हैंडिया इंडिया जो हैंडिया जो हैंडिया जो हैंडिया जो हैंडिया जो हैंडिया जो हैंडिया जो हैंडिय इबरत, हिंदू कुश्य, इसके बाद कहें आपका भरत वर्श, हिंदुस्तान, त्यांजू, जो त्यांजू है वो चीनी گरंतों से आता है, चीनी गरंतों में लेका हुआ, ये साथ बाकी जंबू दीब जो है इशा को कहते हैं, ये सारा जो है मैंने कल शूहें आपको लिए बताया था तो मैं एक जल्ली से एक दू मिर्ट में मैंने उसको रिवाइस कर दिया उसके बाद हमने डिटेल में हमने करा था कि या इसकी location क्या है तो मैं एक बार फिर से भे धरा देता हूँ आपको location की बारे में जिसे कि इस प्रिकार से हमने आक्षान्स आपको बिश्यूवते रेखा की जी ती जिसको कह सकते हैं ब्रद या फिर ग्रेट सरकल कह सकते हैं इसे उत्तरी हम कहते हैं उत्तरी क्या कहते हैं उत्तरी आक्षान्स कहते हैं आग गुलार्द कहेंगे उत्तरी गुलार्द कहेंगे और उत्री गुलार्द इसको कहेंगे दक्षिन गुलार्द यानि कि इसको सदन हेमस्पेर उके इसको को लेंगे नदन हेमस्पेर उके तो हमारा जो भारत है वो उत्री गुलार्द में हैं कहां पर है उत्री गुलार्द में हैं उत्री गुलार्द में कहां पर हैं कहां पर हैं एशिया में भी दच्छिन एशिया में हैं, मैं रिवाइज कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, दच्छिन एशिया में हैं, और दच्छिन एशिया में भी कहां हैं, तो दच्छिन एशिया में आपका भारती उपमादीब हैं, क्या है, भारती उपमादीब में हैं, भारती आते हैं तो यह मैंने जो है कल की वीडियो में आपको बता दिया था तो एक जस्र रिमाइंडर के लिए आपको याल करने के लिए और कई सारे कुशन जो हैं हमारे बनते हैं इन चीहों से तो फ्रेंड्स अब हम बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक करने वाले हैं तो इस पहले अक्षान से रिखा समझेंगे लेटी टूडन एक्सिटेंट ऑफ इंडिया समझेंगे फिर लॉंगिटूटन समझेंगे तो पहले एक चीज़ समझेए कि हमारी प्रद्वी है और प्रद्वी पर जो है कुछ कालपनिक रिखा हैं खीची गई कालपनिक ने मतलब की ज उसी कि वेरे काली एक ये ये प्रद्वी इस प्रकार से बना दी तो प्रद्वी पर पहली तो आप जो है उद्वारधर खेंसको कि आप च्थाज किसकते हो उसके बाद आप जो हम या फिर वर्टिकल खी सकते हो या फिर आप horizontal कीच सकते हो, दो तरीकी से आप कीच सकते हो, इस वाली line को जो आपको दिख रहा है यानि कि आपका वर्टिकली दिख रहा है, क्या दिख रहा है आपको यहापर वर्टिकली दिख रहा है, यह वाली line जो दिख रही है, जिस प्रकार से मैं आपको जो है मैप में भी दिखा दूँगा मैप में भी क्या है उसको दिखा दूँगा तो इसको कहते हैं अक्षांस क्या कहते हैं अक्षांस रेखा क्या बोलते हैं अक्षांस रेखा है यह अक्षांस रेखा कहते हैं ठीक है और इस वाली रेखा को किसको इस वाली रेखा को हम कहते हैं देशांतर क्या कहेंगे देशांतर रेखा ठीक है देशांतर रेखा कहेंगे तो यह देशांतर रेखा इस प्रिकार्ड की यह हमारी उर्द्वादर कीची हुई है यानि यह वर्टिकल कीची हुई है और जो हरीजंटल है वो अक्षांस रेखा है ठीक है तो आज जो हम मेंली पढ़ने वाले अक्षांस रेखा तो अक्षांस रेखा हम पढ़ेंगे और अक्षांस रेखा से और आपका जो देशांतर रेखा से हैं बहुत सारे कोशन बनते हैं बहुत सारे प्रशन हर एक्जाम में आते हैं तो ध्यान रखिए हमारा जो इंडिया है हमारा जो भारत है उसका लोकेशन जो है अगर देशान तर रेखा की बात करें उसका लोकेशन जो है आपको दिखता है क्या दिखता आपका लोकेशन जो है याद रखिए का यह लोकेशन जो है यानि की आपकी अवस्तिती ओके क्या हम लोकेशन लिक लेते हैं या आवस्तिती लेते हैं आपकी अवस्तिती जो है देशान तर जानि के अनुसार तो कितनी है आठवी कितनी है आठवी चार अन्स नौर्थ ओके North, क्या है North Okay, to 37 degree 6 ans 37 degree 6 ans, North है North तक है, Okay उसके बाद यह है 68 degree 7 ans, या 7 कहें तो यह East में है, क्या है East है, Okay, East से लेकर कहां तक है, Okay, इसके बाद, 97 degree क्या है, 97 degree Okay, 97 degree उसके बाद कहां तक होगी 97 degree होगी, और 97 degree, पॉइंट यहां पर आप बोलेंगे 25 क्या बोलेंगे, आप 25 East राएगा, Okay, East बोलेंगे ठीक है, तो यह जो है आप पूर्ब की ओर है, पहला हमने देखा, उत्तर से कहां है 8 degree, 4 अंस है, Okay, वह कहां तक है, 37 degree, 6 अंस तक उत्तर की ओर, 68 degree, 7 अंस तक East यानि पूर्ब की ओर है, इसको बोलते हैं पूर्ब, Okay, इसको बोलते हैं आपका उत्तर, ठीक है मैंने बताया था आपको यह बना कर, कि यह यह जो होता है, वो उत्तर है, North है, और यह यहाँ पर South है, यह East है यहाँ पर, और यह West है, ठीक है मैंने यह बताया था, तो यह याद रखिएगा, बहुत ही important concept है तो यह दिसाएं याद रखना पड़ती है, तो बहिया यह जो है, यानि कि अक्षांस है अक्षांस की definition क्या हो सकती है अक्षांस की definition क्या है, इसको जो है definition कैसे करेंगे, define कैसे करेंगे, तो किसी इस्थान क्या बूलेंगे हम, किसी इस्थान की प्रद्वी से, कहां से प्रद्वी के, स्वरी प्रद्वी के, जो है प्रद्वी के केंद्र से कहां से प्रधवी के केंद्र से मापी गई क्या कौण ये दूरी क्या कौण ये दूरी को हम क्या कहते हैं इंग्लिश में एंगुलर क्या बोलेंगे एंगुलर डिस्टेंस ठीक है क्या बोलेंगे एंगुलर डिस्टेंस जो है से क्या बोलते हैं अक्षांस रेखा बोलते हैं ठीक है तो ये तो हो गई हमारी अक्षांस रेखा की बात क्या होई अक्षांस रेखा की हमारी बात हो गई है तो friends ये हमने अक्षान सरीका की बात करी अब अक्षान सरीका में बात कर ली लेकिन friends अक्षान सरीका हम कैसे समझेंगे कि ये अक्षान सरीका बनी कैसे कैसे आई कहां से बनी तो इसके लिए पहले मैं इसको रॉफ कर देता हूँ ठीक है ये I hope आपने ये लिख लिए आओगा ठीक है बाकी हम इसे रॉफ कर देते हैं आज सिर्फ हम अक्षान सरीका पढ़ेंगे बाकी कल देशान तर भी हम पढ़ेंगे ठीक है अक्षान सरीका तो अक्षान सरीकाओं में हमारे पास important क्या है कि या पहली चीज आप क्या करिए कि छोटा सा जो है हमने प्रद्वी यहां पर ड्रॉ कर ली प्रद्वी हमने ड्रॉ कर ली ठीक है अब हमने बोला था प्रद्वी के केंद्र से कहां से प्रद्वी के केंद्र से कहां से या प्रद्वी केंद्र से किसी इस्थान के केंदर से angular distance को angular distance केंदर मैं यहाँ पर बोल लेता है मैंने माना कि मैंने इस पर इस point पर लेकर यह आपका जो है यह बिशुवत तरीखा है इसको हम क्या बोल लगते हैं बिशुवत तरीखा बोल सकते हैं या हम इसे बोल सकते हैं ब्रहद या large सबसे बड़ा सरकल हम बोल सकते हैं अक्षांस सबसे ब्रद अक्षांस हम इसे बोल सकते हैं जो कि प्रद भी को दो भागों में विवाजित करता है क्या करता है प्रद भी को दो भागों में विवाजित करता है या हम इसे भूमत दे रेखा भी बोल सकते हैं इसके कई सारे नाम होते हैं ध्यान रखेगा ठीक है तो इसकी डिस्टेंस मैंने पहले ही बताई थी 40,000, 96,000 किलो मीटर ये प्रदवी का सरकमफेंस फरेंस यानि की परदी भी कहलाता है तो भई हम क्या करते हैं यहां से इस पॉइंट से जो है क्या करते हैं यहां पर कितने भी डिगरी का माल लीजे आप यहां पर 30 डिगरी का या 35 डिगरी का जो है एक जो है एंगल बनाते हैं क्या बनाते हैं 35 डिगरी का आप एक एंगल बनाते हैं ओके वही सेम एंगल आपको यहां से बनाना पड़ेगा कितना 35 डिग्री का एंगल बनाना पड़ेगा ठीक है ओके अब इस 35 डिग्री वाले एंगल को दोनों तरफ से एक जैसा है 35 35 है इन दोनों को मिलाने वाली रेखा इन दोनों को मिलाने वाली रेखां कि यह रेखां तो इसको देखी अभी हमने बात करी थी लेटिटीटीडनल अक्सेंड की यह एंगूलर डिस्टेंट की बात करी थी कभी यह कहीं भी से खीची कि कहीं यह कौण है यह क्या है इसको हम बोलते हैं क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं, एंगुलर डिस्टेंस, ठीक है, इसको हम बोलते हैं, एंगुलर डिस्टेंस, इस वाले को, लेकिन जो हमने यहां पर खेची है, कहां खेची है, जो यहां पर खेची है, आपको यहां पर दिख रही होगी, यह वाले, तो यह क्या है, यह रहां से यहां तक यह हैं अक्षांस रेखा है कि अक्षांस रिखा बहुत ही important point बता रहा है इसको हम बोलते हैं अक्षांस रेखा इसी प्रकार से आप एक रेखा बिलकुल जस्ट फट्रटी डिग्री के एक रेखा यहां पर केज़ें लिए जोगी। या फिर हम कह सकते हैं, यहां से यहां तक एक थर्टी डिगरी का एक एंगल डालिए, और यहां से भी थर्टी डिगरी का एंगल डालिए, ठीक है, क्या डालिए, एंगल डालिए, तो इसको भी हम क्या बोलेंगे, इसको भी बोलेंगे, अक्षान सरीका, क्या बोलेंगे, अक् हम इसमें करेंगे ठीक है इन में हम उस चीजों को करेंगे ठीक है वो चीज हम यहां पर करेंगे तो वह इंपॉर्टन क्या है पहले चीज यहां पर यह आती है कि भाई यह जो चीज है यानि कि अक्षान सरी का है वो क्यों बनाती है हमारे लिए काम में क्या है किस काम में आती है क्या purpose है इसका कि इतनी imaginary lines जो है वो खेची गई है तो imaginary lines जो है वो बताऊँगा कितनी उपर खेची गई है कितनी नीचे खेची गई है वो सारी चीज़े मैं आपको property समझाऊंगा ठीक है आरा मारण इसे जो है इसको मान देते हैं तो यह काम में किस चीज़ के में आती है लिखते जाएगा किस चीज़ काम में आती location location find करने के काम में आती है ठीक है इससे हम क्या कर सकते है location find कर सकते है किसी भी चीज की जो प्रद्वी पर है ठीक है किसी भी चीज को हम प्रद्वी पर है उससे हम उसके location जो है वो ढून सकते हैं ये बहुती महत्मों point है इसको note कर लीजेगा आप अक्षांस को जो है क्यों use करते हैं ये हमारी location को बताने के काम में आता है ठीक है उसके बाद ये तो एक चोटी सी property जो exam में कभी कभी पूछ ली जाती है अब हम आ जाते हैं इसकी और भी properties पे बहुत सारी properties इसकी ठीक है तो ये कैसे किची हुई रहती है ये कैसे किची हुई रहती है horizontal खीच जाती है और एक इनका बहुती important point होता है कि भीया जिस पिरकार से माल लिजे यह जो है हमने एक प्रद्वी की draw की दुवारा मैं प्रद्वी जब बार-बार में आपको समझाओंगा तभी आपको जो है सही से समझने आगा कि यह हमने प्रद्वी एक ड्रॉ करी उसमें हमने कुछ अक्षांस रेखा है जिसे कि हमने इसको बिश्वत रेखा हमने जो कीचिती इस पिरकार क्या कीचिती बिश्वत रेखा और यहां पर जो हमने कीचिती इस पिरकार से यह लाइन कीचिती इस एंगल को हमने इस पिरकार से की चाता इनको हमने कुछ इस पिरकार की चाता तो ये होता क्या है देखे इस पिरकार हमने खीची दिने लाइनों को ठीक है इन में एक बहुती महत्मूर प्रॉपर्टी होती है देखे ये जो आपकी बिशुवत तरीका है इसको हम equator कहते हैं भूमद दे रेखा कहते हैं भूमद दे रेखा या ब्रहद सर्कल ग्रेट सर्कल इसे हम कहते हैं तो अब होता क्या है यह जो रेखा हैं इस परकार की रेखा किछी हैं वो कभी भी जो है एक दूसरे को नहीं काटती ना एक दूसरे पर मिलती है जब भी कोई भी ऐसी रेखा है जो समान कैसी समान आंतर कैसी उस समान आंतर हो या कहें एक दूसरे को ना काटें और एक दूसरे के पैरलर होती जाएं कैसे हो ये पैरलर हैं कैसी है भई ये कैसी है ये पैरलर हैं कैसी है ये पैरलर हैं ये भी कैसी पैरलर है ये भी इसके पैरलर ये भी इसके पैरलर हैं तो अभी ये पैरलर हैं तो या इसको एक प्रॉपर्टी क्या गी ये हमेशा कैसे होंगी समानांतर समानांतर होंगी और ये एक दूसरे को कभी निकाटेंगे मैं लगते जाएगा ठीक है मैं बोलते जा रहा हूं कुछ यारी ची लगते जाएगा यह सारी की सारी रेखाएं जो होती है बिशुवत या भूमत देरेखा के समानतर और एक दूसरे के समानतर होती है जो कि एक दू दूसरा पॉइंट आता है जैसे कि अब यहां पर मैंने एक और रेखा कीजिए एक रेखा कीजिए एक रेखा और यह कीजिए तो आप लिख सकते हो कि देखे ये वाली रेखा और ये वाली ये वाली ये वाली ये वाली इसमें सबसे बड़ी रेखा यहां पर होती है योकि 40, सजार 96 किलोमीटर की होती है और ये सारी रेखा जितनी धुरूप के उपर जाती है तो ये क्या करती है छोटी होती जाती है ठीक है या तो उपर जाएंगी तो छोटी होती है ठीक है या तो उपर जाएंगी तो छोटी होती होती है इनकी डिस्टेंस कम होती जाएगी तो आप लेख सकती हो यह सारी की सारी रेखाएं जो हैं भिन भिन जो हैं कैसी रहती अलग-अलग डिस्टेंस की रहती इनकी जो डिस्टेंस है इनकी जो लंबाई है वह अलग-अलग रहती है कैसी रहती अलग-अलग रहती है ठीक है और समानतर रहती है प्लस एक दूसरे को कभी किसी बिन्दों पर नहीं काटती जिसे कि अगर हम बात करें यह यहां पर distance भी इसकी equal होगी ओके यह वाली अगर आप बात करें यह वाली distance भी equal होगी अगर हम बात करें ठीक है तो यह वाली distance भी equal होगी यहां पर यह वाली distance भी equal होगी यह वाली ओके और यह वाली distance भी equal होगी तो इस सारी distance equal है अब कौन बताएगा मुझे कि equal distance है जब equal distance है तो इस यानि की बराबर दूरी पर है समानांतर है तो इनके कुछ दूरी होगी कुछ निश्चित दूरी होगी तो इस निश्चित दूरी जो है वो कितने किलोमीटर की होती है तो वह होती है 111 किलोमीटर सारी प्रॉपर्टी वन बाइवन पॉइंट टू पॉइंट करते जाहिएगा ठीक है पॉइंट सारे के सारे नोट करते जाहिएगा एक एक पॉइंट क्लियर करा दूंगा मैं आपका जो अक्षांस दूरी अक्षांस से लेट हैं जो हैं क्या चीज करती हैं जो हमें बताती हैं कि लोकेशन बताती हैं अवस्तती बताती हैं दूसरी चीज के समानांतर होती हैं और समानांतर होती हैं सारी के सारी रेखा हैं जो ते किलो मीटर हैं की 111 111 111 सभी की 111 किलो मीटर होगी ठीक है उसके बाद में इसको रफ करूंगा यहां पर और कुछ हम चीजे और देखेंगे ठीक है जो हमारे लिए बहुत ही महत्पूर है ठीक है तो अब हमारी बात आती है कि भी इस यो ब्रत हमने जो रेखाएं बनाई हैं जो रेखाएं बनाई हैं एक्चल में क्या होता है यह प्रदवी है प्रदवी के पूरे गोल में घुमती है ठीक है कैसे गुमती है इसे माले प्रदवी प्रदवी के गोल में घुमती है ठीक है पूरा गोल एक चकल लगाती है ठीक है पूरा एक चकल लगाती है इस परकार इस परकार प्रद्भी के चक्कर इस परकार मेलब चक्कर लगा मेलब इस पूरा सरकम सरकल जो एक कंप्लीट करती है ठीक है तो यह सरकल कंप्लीट करती है और सरकल जो होता है देखिए एक चीज तो आप व्याद रखनी बड़ेगी यह उत्तरी अक्ष्ण देखिए यह जो है भाई रेरे क्रेंट गर बेर कि बीचनिए असारी सब्क्रेंगे तो इन धृुलवों की बात करेंगे लेकरते हैं वह म AK इसमें दूसरा बूइंट है इसका जो चिन्न होता है इसका चिन्न जो होता है वो फाई क्या होता है फाई फाई से दर्शाते है किस से दर्शाते हैं हम इसे फाई से हम इसे दर्शाते हैं ठीक है कैसे दर्शाते हैं फाई से हम इसे दर्शाते इसमें जो है जो रेखा होती है यानि कि जो हमारी क्या होती है, इसमें रेखा होती है, कितनी रेखा होती है, अगर हम रेखा की बात करें, यानि कि जो रेखा है किची जाती है, वो कितनी रेखा है किची जाती है, पूछ ले जाता है, अग बिरत प्रदवी में अक्षान से रेखा कितनी होती है, तो 181, 181 र पर 179 और रेखा है 181 क्यूं ऐसा क्यूं यह मैं आपको क्लियर करूंगा इस चीज से एक भौती प्यारा सा जो है हम एक प्रदी बनाएंगे काश ऐसा होता कि प्रदी बनाते लेकिन ऐसा नहीं होगा ठीक है अब इस प्रदी में हमने अक्शांस रेखा किचीए एक और दियान देजेगा एक और पॉंट मैंने आपको नोट ने कर पाया दो नोट लेजेगा यहां पर नभए अक्शांस रेखा किच जाएंगी क्तनी किच जाएंगी अं방 पर बहुत अबन किची हैं इतनी उपर भी नबन किची आएंगी और नीचे भी नबना किचे आएंगी तो नीचे नबना है और एक आपका बीच में चली रहे तो रेखाएं कितनी हो गई 90 और 90 180 और आपका एक प्लस कर दीजे कितना होगा 181 है कितनी रेखाएं होगा 181 है यह हमने शिद्ध कर दिया अब हमें ब्रत यानि की सरकल जो है क्या सरकल जो है वो सरकल हमें पता नहीं यह बहुत सारे स्प्रेंड वो कन्फीजन होता है यह हमारा जो है नौर्थ पोल है यह हमारा साउथ पोल है यह हमारा उत्तरी दुरुब है यह दच्छनी दुरुब है क्या उत्तरी दुरुब है ओके दुरुब है बहुत ही important points बता रहा हूं यह ठीक है हो तो यहाँ पर क्या यह point है बिलकुल एक point बना हुआ है ठीक है अब इन point पर क्या होता है से कि मैंने कहा यहाँ पर एक line कीछी मैंने यहाँ पर एक line कीछी यहाँ पर एक line पॉइंट है क्या है और लिडी एक पॉइंट उत्री दूर्प क्या है वो हमेशा से एक पॉइंट ही है क्या है एक पॉइंट है क्या इस एक पॉइंट पर मैं सरकल खीश सकता हूं नहीं एक पॉइंट पर मैं सिर्फ एक पॉइंट लगा सकता हूं सेम यहीं पर एक पॉइंट पर मैं क्या लगांगा एक पॉइंट लगा सकता हूं क्या नहीं लगा सकता सरी सरकल नहीं की सकता बिल्कुल मैं पॉइंट ही लगांगा यहां पर कोई सरकल नहीं कीचेगा यानि की दो circle हमारे कम हो गए तो कितनी आएंगे circle 179 circle ये भी हमारा simple सा हो गया तो देखी एक चीज़ आप simple से जिक सीक लिए latitude मतलब क्या है latitude मतलब latitude होई रेखा है latitude मतलब latitude होई रेखा है latitude मतलब होगा latitude होई रेखा है ठीके तो ये हमारा क्या हो गया हमने यहां पर इस चीहों को हमने करा आपको ध्यान रखना है कि आप लाएं तो खीश सकते हो 181 क्योंकि देखे एक चीत ध्यान रखिए जो आपकी बिश्युवत ते रेखा है जो आपकी equator है वो always क्या रहेगी zero degree पर रहेगी उपर जाएंगे नब्य डिग्री तक कीचेंगे उपर जाएंगे जहां पर जो है कीचेंगे इसको यह जहां नब्य डिग्री पर है क्या है यह उत्तरी नब्य डिग्री है यह उत्तर में नब्य डिग्री पर जो है उत्तरी धुरुब है और दच्छन में नब्य डिग्री क्या है दच्छन पर भी 90 degree क्यों है दच्छनी धुरुबय है यह दोना 90,90 degree पर है यहाँ से चालो होंगे 0 degree से 1,2,3,4,5,6,7 इस नभे तक जाएंगे यहां पर जाएंगे, तो paycheck जाएंगे, उपर तक 90 तर जाएंगे, ठीक है, इस परकार से, उपर भी 90 डिग्री और जाएंगे, नीशे भी 90 अर जब 90 डिग्री पर पहुंचेंगे हम, तो एक point मिलेगा हमें, हम उस point पर जो है सरकल नहीं मना सकते, सिर्फ हम वहाँ पर क्या बनाएंगे वहाँ पर हम क्या बना सकते एक पॉइंट रख सकते हैं तो यहाँ ब्रत तो यहाँ पर आप क्या कर रोगे ब्रत हो 179 आएंगे आप रेखा बना सकते हो 181 ठीक है तो यह I think आपको सही से समझ में आया होगा और मैंने बताया था किस परकार से बहिया अगर आपको यह एक्वेटर है या आप यहाँ से आप इस परकार से कीचोगे इस परकार से कीचोगे इन दोनों को लाइना को मिलाओगे ठीक है तो यह क्या कहलाएगी अक्षांस कहलाएगी क्या कहलाएगा अक्षांस कहलाएगा ठीक है इसी प्रकार यहां से यह खीचोगे यहां से यह खीचोगे और यह मिलागे तो यह भी अक्षांस होगा और इनकी बीच की दूरी और इनकी बीच की दूरी वो 111 किलो मीटर होगी कितनी होगी 111 किलो मीटर होगी ठीक है तो इतना आप लोग समझ गए होगे I think तो friends आशे करता हूँ आगली वीडियो में आपको हम पढ़ेंगे देशानतर रेखा हैं और देशानतर रेखा में पढ़ेंगे कि वह आपको टाइम जो समय है समय निर्धारन कैसे किया जाता है अग देशानतर रेखा कि दोरा समय को कैसे निर्धारन करता है समय कहां पर होता है कैसे समय को एक एक मिर्ट को कि है आपर किस परकार से हम करते है JST क्या होता है Green Mean Cambridge Time निर्धन आपर ग्राम का गुरूप है उसे जोईन करिएगा बाकी पीडियाफ को महापन मिल देंगे धन्यवाद फ्रेंड थैंक यू वाचिंग दिसीडियो और वेस्टर फ्लक आपके एक्जाम के लिए आपकी रिजल्ट के लिए